नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज सैंतीस वर्ष की महिला के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये अपना नौकरी करती हैं, लेकिन वैवाहिक जीवन में कुछ प्रॉब्लम्स चल रही हैं, तो उस विषय पर इनको स्पष्टता चाहिए। और हथेली पर क्या कुछ अच्छी अवस्था है, क्या खराब अवस्था है, आगे फाइनेंशियल कंडीशन कैसा रहेगा, करियर प्रॉस्पेक्ट से चीज़ें कैसी दिख रही हैं, इन सारे विषय पर इनको जानना है। तो निश्चिंत रहिए, आपके सारे ही क्वेश्चंस पर हम विचार करेंगे। जो आपके वैवाहिक ज़िंदगी से जुड़ा हुआ प्रश्न था उस पर हम ज़्यादा ही अच्छे तरीके से विचार करने का प्रयास करेंगे, क्योंकि मोर इंपॉर्टेंट इनका क्वेश्चंस वही था। और जो भी और भी क्वेश्चंस है करियर ओरिएंटेड चीज़ों को लेके, और भी आपके मटेरियल लाइफ को लेके और आपके दैनिक ज़िंदगी को लेके, उन सारे विषयों पर हम स्पष्टता के साथ विवरण करते हुए इस वीडियो के माध्यम से आपको समझा देंगे। तो सबसे पहले चीज़ हम बात करते हैं आपके प्रश्न पर, फिर आपके पॉजिटिव चीज़ों को देखेंगे, उसके बाद आपके नेगेटिव चीज़ों को देखेंगे, तीसरे आपके क्वेश्चंस पर चलेंगे, चौथे आपके हथेली का विश्लेषण करेंगे। तो ऐसे प्रश्न बहुत से जातकों का हो सकता है, बहुत से महिलाओं का भी हो सकता है और बहुत से पुरुषों का भी हो सकता है कि गुरुजी मेरी वैवाहिक जीवन में बड़ी दिक्कतें चल रही हैं, इसके क्या रीजंस थे और हथेली को हम देख के कैसे पता करें, जिस जातक के विवाह नहीं हुआ है वो कैसे अवेयर हों और किन बातों का उनको ध्यान रखना चाहिए, और विवाह के बाद ऐसी कौन सी अवस्था होती है जिसके एवज में तकलीफ आती ही आती है। तो बस कुछ ही नॉर्म्स हैं इसके, उसको आप समझने का प्रयास करें। सबसे जो मोर इंपॉर्टेंट प्लैनेट्स है आपका, वो आपका जुपिटर है, बृहस्पति। बृहस्पति की निर्बल अवस्था आपको वैवाहिक जीवन में प्रॉब्लम्स दर्शाती है हंड्रेड परसेंट। दूसरी आपके शुक्र, तीसरी आपकी चंद्रमा। ये तीन मेजर प्लैनेट्स हैं और हम इस तीनों प्लैनेट्स को कैसे देखेंगे, कैसे देखेंगे कि ये प्लैनेट्स हमारे अच्छे या खराब कंडीशन में है। जैसा इस हाथ पर मैं बोल रहा हूं, थोड़ी बृहस्पति प्रभावित है, कैसे वो मैं आपको बताता हूं। सबसे पहला चीज देखिए, आपके जितने प्लैनेट्स हैं, ये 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 आपका शुक्र, आपका मंगल, आपका सैटर्न, सन, मरकरी और साथ ही साथ चंद्रमा, इसका स्ट्रेंथ देखो। देखो मंगल शुक्र बढ़िया दिख रहा है हमें, उभार लिए हुए कंडीशन में दिख रहा है। चंद्रमा भी मुझे अच्छा दिख रहा है, उभार लिए हुए कंडीशन में दिख रहा है। ये मंगल भी मुझे थोड़ा उभार लिए हुए कंडीशन में दिख रहा है। सैटर्न, सन, मरकरी मुझे उभार लिए हुए कंडीशन में दिख रही है। लेकिन अगर जुपिटर पर नजर डालते हैं ना, तो इन सारे प्लैनेट्स के कंपैरिजन में, इन सारे प्लैनेट्स की कंपैरिजन में यह बृहस्पति थोड़ी प्रभावित है।
तो इसका क्या विशेष मतलब है? इसका मतलब इतना सा ही है कि ये बृहस्पति कहीं ना कहीं प्रभावित है और यहाँ पर से दबाव इसके प्रभावित अवस्था को पूर्णतः दर्शा रहा है, जहाँ पर से इसके रिगार्डिंग आपके ज़िंदगी पर अच्छे फल नहीं देखने को मिलेंगे। और चूंकि बृहस्पति बहुत गड़बड़ नहीं है, बहुत हद तक ठीक भी है, जहाँ पर से प्रॉब्लम्स आएंगी और कहीं ना कहीं कुछ ही अमाउंट में आएंगी। जैसे पूरी डैमेज बृहस्पति आपको नौकरी भी नहीं देती, पूरी डैमेज बृहस्पति आपको कहीं ना कहीं ज़िंदगी पर बहुत तकलीफ़ें देता है, पूरा डैमेज बृहस्पति आपको परेशान अलग करता है और पूरा डैमेज बृहस्पति आपको नौकरी प्राप्ति में बहुत ज़्यादा ही तकलीफ़ों को इंडिकेट करता है। तो यहाँ पर से बृहस्पति डैमेज है, लेकिन किस संदर्भ में? वैवाहिक ज़िंदगी के संदर्भ में, क्योंकि आपके शुक्र पर भी कुछ लाइन्स बने हुए हैं। तो इनका मेजर प्रश्न था कि क्या मेरा डिवोर्स हो सकता है, क्या उसके योग बन रहे हैं? हालांकि जीवन पे ऐसे ही कुछ स्थितियां चल रही हैं। देखिए, इस विषय पर हम पूर्णतः टिप्पणी नहीं करेंगे। अगर आप पहले भी मेरे से मिलती, अगर आप पहले भी मेरे से हाथ दिखाती तो मैं इतना ही कहता कि बृहस्पति गड़बड़ है, डायग्नोसिस करके ही शादी विवाह करना। और उन सभी जातकों के लिए एक अवेयरनेस का मैं बात कहना चाहूँगा कि जिन भी जातकों की बृहस्पति गड़बड़ है या शुक्र में गड़बड़ी दिख रही है या विवाह रेखा एक से ज़्यादा दिख रही है, तो समझिएगा वैवाहिक जीवन में प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। तो इस एवज में शादी के समय कुंडली मिलान की प्रक्रिया अच्छे ज्योतिषाचार्य से होना चाहिए और आप इस चीज़ को लेकर एकदम सजग हो जाइए और पूरा डायग्नोसिस करके ही विवाह करना उचित रहता है इस केसेस में। तो इनकी बृहस्पति गड़बड़ थी, जहां पर से मैं जब तक आपके हस्बैंड की स्थिति परिस्थिति को नहीं देखूंगा तब तक चीज़ों को स्पष्ट रूप से बता नहीं पाऊंगा कि एकदम डिवोर्स हो ही जाएगा। लेकिन इतना स्पष्ट जरूर मैं आपको कर सकता हूं कि वैवाहिक जीवन में ये चीज़ें तकलीफ़ों को देती हैं और वो तकलीफ़ आप बखूबी फेस कर रही हैं। और एक मैं आपको हिंट देता हूँ, एक रीज़न मुझे दिखा, एक मुझे चीज़ दिखी कि आपकी विवाह रेखा एक मुझे 40 साल के आसपास क्यों दिख रही है और इसके पहले विवाह रेखा क्यों कम है। मैं डरा नहीं रहा, मैं एक लॉजिकल प्रश्न आपसे पूछना चाहता हूं कि आपकी ये विवाह रेखा प्रारंभिक समय में ठीक नहीं है, तो आपकी शादी के बाद ही प्रॉब्लम शुरू हो गई जैसा इन्होंने मुझे बताया और मुझे दिख भी रहा था। और दूसरी एक चालीसवें वर्ष में विवाह रेखा फिर दिख क्यों रही है, इसकी क्या अवस्था है, इसका क्या रीज़न है? तो इसके लिए मुझे बहुत ज़रूरी है कि मैं आपके हस्बैंड का भी देखूं और भी कुछ चीज़ें हैं जो मैं आपको पर्सनली बता दूंगा, निश्चिंत रहिए आप। तो ये इनके प्रश्न थे जहां पर से प्रॉब्लम्स तो दिख रही थी, लेकिन हम निर्णय पर पहुंचने से पहले हम कोशिश यही करते हैं कि जातक की ज़िंदगी बर्बाद ना हो। आपने किसी के साथ अपनी ज़िंदगी का बहुत पल बिताया है तो मैं ज़रूर चाहूँगा कि वो वैवाहिक ज़िंदगी आपकी अच्छी रहे, मस्त रहे और प्रॉब्लम सॉर्ट आउट ही हो जाए तो उचित रहेगा। बाद बाकी जो ईश्वर की मर्ज़ी होती है, जो आपके डेस्टिनी में होता है, वो चीज़ें तो होती ही हैं, लेकिन हम एक प्रयास कर सकते हैं, क्या पता यही आपकी डेस्टिनी हो कि आपकी ज़िंदगी ठीक होना हो और आप हमारे पास आएँ और मुझे कुछ चीज़ें दिखी जिसके एवज़ में मैंने कुछ रेमेडीज़ दिया जो कि लॉजिकल सेंस में होगी और इसके बाद आपकी ज़िंदगी ठीक हो गई।
तो ये भी आपकी डेस्टिनी हो सकती है। नहीं तो इतने भीड़ में, इतने ज़्यादा लोगों में आप हमारे ही पास क्यों आई और मैं इन चीज़ों को इतना स्पष्ट रूप से क्यों देख पा रहा हूँ और देख के आपको इतना स्पष्ट रूप से क्यों बता पा रहा हूँ? सबका एक रीज़न है, सब एक कड़ी से कहीं ना कहीं जुड़े हुए हैं। बस आंखें खोलिए, नज़रों को एकदम क्लैरिटी के साथ देखिए, आपको सब चीज़ दिखेगा। लेकिन उस चीज़ को देखने के लिए आपके आंख पर जो पर्दा है ना, वो आपको हटाना पड़ेगा। तो वो क्या पर्दा है उसको हम बताएंगे किसी और वीडियो में, पर्दा बताएंगे ज़रूर। थोड़ा थोड़ा क्रिएटिविटी बना के रखिए, थोड़ा आप इन पेशेंस ना हो, पेशेंस रखें, मैं बहुत जल्दी बताऊंगा। तो ये इनके पहले क्वेश्चंस थे और महत्वपूर्ण क्वेश्चंस थे। दूसरी, अब हम इनके पॉजिटिव चीज़ पर चलेंगे और कुछ जनरल जनरल से क्वेश्चंस है उसको हम जरूर देखेंगे। तो पॉजिटिविटी में ना कुछ ऐसी अवस्था सूर्य पर्वत पर मौजूद है जिसके एवज में ऐसे जातक प्रॉपर्टी बनाते हैं। कुछ ऐसी अवस्था इनके हाथ पर मौजूद है जिसके एवज में ऐसे जातक प्रॉपर्टी बनाते हैं, इसमें कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं है। तो अगर आपके किसी जातक के हाथ पर होगा जो इस वीडियो को फॉलो कर रहे हैं तो वो भी प्रॉपर्टी अवश्य बनाएंगे, लिख के ले लो मेरे से, ये कंफर्म है। अब उस अवस्था को देखना, ये पॉजिटिव सेंस में है। जिस भी जातक की यहां पर से कुछ स्क्वायर दिख जाए ना ऐसे करके, तो समझना ये जातक प्रॉपर्टी बनाते हैं, ये जातक प्रॉपर्टी डेफिनेटली बनाते हैं। पहला पॉजिटिव, दूसरा एक अच्छी सूर्य रेखा, और यहां पर से कुछ दो तीन ब्रांचेस, कुछ आपके ट्रायंगल्स हैं जो कहीं ना कहीं सूर्य रेखा की पॉजिटिविटी को इंक्रीज कर रही है। ये इसकी पॉजिटिव सेंस में इंक्रीजमेंट ला रहा है। यहां पर से कुछ पैतृक संपत्ति का साथ आगे भी एक सूर्य रेखा फलित अवस्था में आपके हथेली पर मौजूद है। ये देखो कंफर्म, ये जबरदस्त है। तो बढ़िया सूर्य रेखा और एक अच्छी भाग्य रेखा के रूप में चीजें आपके हथेली पर मौजूद है, जहां पर से भाग्य का पूर्णतः साथ दिख रहा है हमें, लेकिन बहुत ही अच्छी भाग्य रेखा नहीं है, लेकिन इतनी अच्छी जरूर है कि ये जिंदगी को कहीं ना कहीं अच्छा ही रखती है। एक अच्छी जीवन रेखा, कुछ कुछ एजेस में प्रॉब्लम्स थी, वो राहु रेखा पर हम आएंगे दिखाएंगे। उसके बाद आपकी एक बुध रेखा यहां से बन रही है। तो इनका एक प्रश्न था, क्या मैं व्यापार कर सकती हूँ? तो बहुत ही अच्छे आसार है, व्यापार के योग भी दिख रहे हैं, आप जरूर से कर सकती हैं, नो डाउट। और बाकी प्लैनेट्स में स्ट्रेंथ है, तो ये एक राजयोग कारक हथेली है और ऐसे जातक अपनी जिंदगी को ठीक तरीके से ही बिताते हैं। तो अच्छी पॉजिटिव चीजें हाथ पर मौजूद। अब एक साइन है जो काफी ज्यादा आपको भी परेशान कर रहा होगा कि गुरुजी बड़ी अटपटी सी इनकी रेखाएं रखती हैं यहाँ पर, क्या ये सीमियन लाइंस है, क्या ये हार्ट लाइन है, क्या ये मस्तिष्क रेखा है, कैसी अवस्था है, मुझे थोड़ा समझाइए। मैं बड़ा मतलब परेशान हूं इन चीजों को देख के कि ये अवस्था कैसी है। तो चलिए इसको हम विचार करते हैं। सबसे पहले तो ये मस्तिष्क रेखा एकदम ईजी वे में दिख गया। ये मस्तिष्क रेखा कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है। ये इनकी हृदय रेखा है जो कि टूटी हुई है।
लेकिन ये टूटी होने के बावजूद भी आपकी ज़िंदगी पर या किसी भी जातक की ज़िंदगी पर या इनकी ज़िंदगी पर बहुत ज़्यादा साइड इफेक्ट नहीं दी होगी। इसका रीज़न क्या था? इसका एक महत्वपूर्ण रीज़न मैं आपको बताता हूँ। ये हार्ट लाइन यहाँ से टूटी और मेन जो इसका टूटा अवस्था था वो यहाँ पर था। तो कुछ एक 18 से लेकर 24 वर्ष के बीच में प्रभावित रही, कुछ अवस्थाएँ थी जो मानसिक दबाव को लेकर चली, लेकिन ये कहीं ना कहीं आपकी सुगठित रेखा है, मतलब ये रेखाएँ बहुत तकलीफ देह नहीं है। ये देखो यहाँ से ये कवरेज कर ली है, इसको कहीं ना कहीं एक दूसरे को ओवरलैप कर चुकी है, ओवरलैप नहीं थोड़ा पैरेलल में है। तो ये पैरेलल वाली जो अवस्था है ना, और ये रेखाएँ एकदम स्पष्ट रूप में एक दूसरे को कवर कर चुकी है, तो ये एक नॉर्मल तकलीफ को दर्शाती है, ज़्यादा इसके रिगार्डिंग प्रॉब्लम्स नहीं आती, इसको हम ज़्यादा नेगेटिव रूप में नहीं लेते हैं। अगर यही रेखा अगर यही रेखा यहाँ पर से एक आई, यहाँ पर से आ गई, इस बीच से एकदम से ख़त्म सी हो जाती, फिर इसको हम तकलीफ देह अवस्था मानते हैं, इसको हम बहुत ज़्यादा तकलीफ देह अवस्था नहीं मानते और कहीं ना कहीं ये सीमियन लाइंस का ही फॉर्मेशन कर ली है, ऐसे व्यक्ति बहुत ज़्यादा ही भावुक होते हैं। तो ये इसको नेगेटिव सेंस में ले लो, थोड़ा सा तो लेना ही पड़ेगा, इसलिए हम नेगेटिव सेंस में ही इसको रखें। बाकी जुपिटर की परेशानी भी कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स को दर्शाती हैं। एक डिस्टर्ब शुक्र वलय था, ये भी कहीं ना कहीं वैवाहिक जीवन में प्रॉब्लम्स को दर्शाती हैं, ये तो आपकी ज़िंदगी पर हो ही रहा है। तो ये कुछ नेगेटिव अवस्थाएँ थी। बाकी खर्च के पैमाने ज़्यादा बढ़ेंगे, खर्चीले प्रवृत्ति के इंसान है, ऐसे ज़्यादा खर्च ज़्यादा करते हैं। तो यहाँ पर से ये कुछ नेगेटिव अवस्थाएँ मैंने आपको दिखाया, इस पर ख्याल करने की आवश्यकता है और जो मेरे से बन पड़ेगा वो रेमेडी मैं आपको ज़रूर से प्रोवाइड कर दूँगा। अभी आपके प्रश्न थे आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी, तो जीवन रेखा से चीज़ों को समझिए। प्रोग्रेस लाइन कंटिन्यू बेसिस पे बना हुआ है, अच्छे घर में जन्म हुआ होता है, कुछ राहु रेखा थी, बचपन में ऊपर नीचे ऊपर नीचे ज़िंदगी चली, मतलब कभी तरक्की कभी परेशानी, ऐसे वाले स्थिति बनी रही है उन्नीसवें साल बीसवें साल तक। एक आपकी तेईसवें साल में नौकरी प्राप्ति के योग थे, जहाँ पर से नौकरी प्राप्ति आपको ज़रूर हुई होगी, तेईसवें साल की बात है। पच्चीसवें साल में एक बेनिफिट था ज़िंदगी पर, एक दिक्कतें तीसवें साल में थी और वहाँ पर से ज़िंदगी स्मूथ चली। एक छत्तीसवें में प्रगति थी और एक तकरीबन आपके सैंतीसवें अड़तीसवें में प्रॉब्लम्स है। तो ये एज आपके लिए तकलीफ देह है, क्योंकि यहाँ पर से पूर्ण रूपेण मुझे राहु रेखा दिख रही है, तो कुछ समस्याएँ आपको अड़तीसवें साल की आयु तक आ सकता है। तो यहाँ पर से संभलने की आवश्यकता है। बाकी इसके रिगार्डिंग जो भी मैं रेमेडीज़ है जो आपके लिए सुटेबल रहेगा वो मैं आपको अवश्य ही दे दूँगा। बाकी अड़तीसवें साल में एक परेशानी का इंडिकेशन यहाँ पर से मुझे जरूर दिख रहा है, जहाँ पर से कुछ परेशानी ऐसे जातक झेलते हैं जिसके एवज में परेशानी और कहीं दुविधा या फिर भ्रम की स्थिति या फिर कुछ ऐसी चीज़ें जिसको लेके आप काफ़ी ज़्यादा तकलीफ में रहे, ये परेशानी आपकी होती है। तो यहाँ पर से ज़्यादा चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, मैं रेमेडीज़ दे दूंगा। बाकी अड़तीसवें के बाद कुछ अच्छी अवस्था एक आपके उनचालीसवें में तरक्की है, फिर तकरीबन एक चालीसवें में, फिर एक बयालीसवें में, तैंतालीसवें में, चौवालीसवें में है, पैंतालीसवें में एक दिक्कत है, पैंतालीसवें के बाद ज़िंदगी अच्छी एक आपकी इक्यावनवें वर्ष में तरक्की है, फिर तकरीबन आपके चौवन वर्ष में अंठावन में, फिर तकरीबन साठ में है, इकसठवें में उसके बाद भी जीवन रेखा कहीं ना कहीं इसको कवर अप कर रही है।
यहाँ पर से भी आपकी अच्छी चली है लाइफ लाइन। थोड़ी सी यहाँ पर से हल्की मुझे नेगेटिव अवस्था देखिए, ये नॉर्मल है, सामान्य है, ज़्यादा चिंता इसको लेकर नहीं करना है। बाकी ये आगे भी आपकी चल रही है, बनते हुए नजर आ रही है। बाकी आपकी आयु दीर्घायु, इसमें कोई संदेह नहीं। एक फिशनुमा आकृति आकस्मिक धन लाभ को दर्शाता है, जीवन रेखा के बल को इंक्रीज करता है। तो ये कुछ पॉजिटिव चीज़ें आपके हाथ पर मौजूद थी। आगे की ज़िंदगी अच्छी है, लेकिन आने वाला कुछ एक आध साल आपके लिए ठीक नहीं रहेगा। तो यहाँ पर से कुछ मैं आपको रेमेडी ज़रूर दूंगा। बाकी अभी आपके हथेली का हम जनरल एनालिसिस करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखे, सीखे, समझे। स्क्वायर स्पा में मध्यम एज का देसी महिलाएं सफलता को पाती है। मूलतः प्लैनेट्स में स्ट्रेंथ है, राज्यों कारक हथेली है, जिंदगी काफ़ी अच्छी बीतती है। सत्तर परसेंट राज्यों का फल है, कंफर्टेबल लाइफ रहता है, गुलाबी हथेली है, धन को अट्रैक्ट करती है। मूलतः पैसे की दिक्कतें जिंदगी पर परेशान नहीं करती है। बाकी एक ज़बरदस्त थंब है, गुस्सैल प्रवृत्ति तो आपका भी है, इच्छा शक्ति बड़ी गजब की है, किसी भी चीज़ को करने की क्षमता बड़ी जानदार है, एक से ज़्यादा लाइंस है। ऐसे जातक अपने ज़िंदगी पर जो भी अपने दम पर है, डिज़ायर्स के बड़े अच्छे लाइंस है, लाइफ को सेट करना था, फिर बहुत कुछ करना था, कुछ महत्वाकांक्षी वाले लाइंस थे और थंब आपका काफ़ी स्ट्रांग है। आप ऐसे इंसान अपनी ज़िंदगी को सम्मान से जीते हैं, सम्मान से जीने का प्रयास करते हैं, झुकने वाली पर्सनैलिटी नहीं है, सर कटा लेंगे लेकिन झुकाएंगे नहीं, ऐसा वाला कंसेप्ट है आपका। बाकी ज़बरदस्त थंब है आपका, कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं है। समझदारी के लूप काफ़ी अच्छी, दो तीन आपके फिंगर के बीच में गैप है। ये आपकी खर्चीली प्रवृत्ति को इंडिकेट करती हैं, जहां पर से ऐसे जातक थोड़े खर्चीली प्रवृत्ति के हो सकते हैं। पैसा खर्च होता है, यहां पर से अपने ऊपर नियंत्रण करने की आवश्यकता है। बाकी कुछ आपके ये कुछ ये थोड़े इंट्रोवर्ट वाले लाइंस है, जहां पर से ऐसे जातक थोड़े इंट्रोवर्ट होते हैं, सबसे घुलते मिलते नहीं है। कई लाइंस आपके हाथ पर, इंसान दिल के बहुत अच्छे हैं, ये टेंड कर रही है ईश्वर के प्रति असीम श्रद्धा। कोई ना कोई टैलेंट आपके अंदर जरूर होगा जिसके एवज में आप धन कमाओ। बाकी बुद्ध फिंगर थोड़ी छोटी जा रही है, जहां पर से डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम्स, ये प्रारंभिक समय में ज़्यादा परेशान करती है, तो निर्णय को सोच समझ कर लेने की आवश्यकता है, नहीं तो परेशानी आ सकती है। बाकी फिंगर लंबे खड़े हैं, जहां पर से ये आपकी अच्छी क्रिएटिविटी का परिचय करा रही है। ऐसे जातक बहुत समझदार प्रवृत्ति के होते हैं, जिंदगी को समझदारी के तहत जीते, इसमें कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं है। अभी चलिए आपके प्लैनेट्स पर चलते हैं। थोड़े बृहस्पति में मुझे प्रॉब्लम्स दिखी, लेकिन कुछ यहाँ पर परोपकार के लाइन से सेवाभावी नेचर है, कुछ आपके स्क्वायर्स हैं जहां पर से ऐसे जातक कहीं ना कहीं अपनी ज़िंदगी को सही तरीके से जीते हैं। बत्तीस साल के बाद की ज़िंदगी अच्छी रहती है और तीस मई के बाद की बृहस्पति भी अच्छी है, तो कार्य क्षेत्र को ज़रूर से बढ़ा पाएंगी आप। यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति गजब के मेहनती, गजब के मेहनती। हालांकि ये दबाव जो है ना थोड़ी सी प्रॉब्लम्स को दर्शाती है, प्रारंभिक समय में वैवाहिक जीवन में लेकर तकलीफों को दर्शाती है। कुछ ट्रायंगल से डिग्री विग्री पूरा आपने ज़रूर किया होगा। बाकी बृहस्पति अच्छी है, दार्शनिक सोच के हैं। अगर इसको ठीक किया जाए या ठीक करने का प्रयास किया जाए तो चीज़ें ठीक भी रहती हैं बेसिकली। तो ये बृहस्पति का विवरण था। बाकी ये दबाव को मैंने बता दिया, ये काफ़ी मेहनती हैं आप। और यहाँ पर से ज़बरदस्त आपकी भाग्य रेखा, ज़िंदगी का लास्ट तक है तो पूर्णतः भाग्य का साथ मिलना है।
कुछ आपके डिस्टर्ब शुक्र वाले थे जो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स को इंडिकेट करती हैं, वैवाहिक जीवन में भी तकलीफों को इंडिकेट करती हैं। लाइन ऑफ एजुकेशन बहुत अच्छा है, इंसान बहुत ही अच्छे मानसिकता के हैं और बहुत तेज तर्राक है, चीज़ों को समझने की अच्छी क्षमता है। पैतृक संपत्ति का अच्छा साथ के योग थे। बाकी एक ज़बरदस्त सूर्य रेखा आगे बढ़ रही है। कुछ ट्रायंगल्स थे जो इसके नेगेटिव अवस्थाओं को दूर सी कर रही थी। कुछ दो तीन ब्रांचेस है सूर्य रेखा के, मल्टी टैलेंटेड है आप। आगे भी सूर्य रेखा बढ़ रही है, एक ज़बरदस्त multipal प्रॉपर्टी के योग। ऐसे जातक को एक से ज़्यादा प्रॉपर्टी का सुख मिलता है, इसमें कोई संदेह नहीं है। यहाँ पर से सूर्य रेखा के ब्रांचेस हैं। सन मरकरी अच्छी है तो ऐसे व्यक्ति बुद्धि विवेक से कार्य करने वाले हैं, ज़िंदगी को सही तरीके से जीने वाले हैं। दो तीन लाइन से इंसान बहुत इंटेलिजेंट इंसान दिल दिमाग से अपने ज़िंदगी पर आगे बढ़ते हैं और बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं। और जनरली ऐसी महिलाओं को ना कभी भी आप कोई भी गलत डिसीजन लेते हुए नहीं देखोगे, क्योंकि बुद्ध फिंगर छोटी थी तो इसके एवज में निर्णय लेने में थोड़ी आप परेशानी होती है, लेकिन अगर सोच समझा समझ के लिया जाए तो कहीं ना कहीं वो परेशानी ज़्यादा परेशान नहीं करती है। तो ऐसे जातक वैसे सोच समझ के ही निर्णय लेते हैं और निर्णय को सोच समझ के लेने की ही आवश्यकता होती है किसी के भी ज़िंदगी पर। किसी के भी ज़िंदगी पर कैसा भी निर्णय ले वो सोचा समझा हुआ रणनीति के हिसाब से, हिसाब में ही होना चाहिए। तो अच्छी सूर्य मरकरी आपकी। बाकी ये कुछ डिस्ट्रैक्शंस के योग को भी इंडिकेट करते हैं, याद रखना। व्यक्ति थोड़े डिस्ट्रैक्ट हो सकते हैं इस लाइन के एवज में। बाकी हार्ट लाइन यहाँ से मर्ज ही कर गई है तो सीमियन लाइन्स है। ऐसे व्यक्ति बुद्धि विवेक से कार्य तो करते हैं लेकिन इमोशनल ज़्यादा होते हैं। कुछ एक हार्ट लाइन भी है तो कहीं ना कहीं इसका फल आपको मिल रहा है। तो पूर्णतः सीमियन लाइन्स के साइड इफेक्ट आपकी ज़िंदगी पर नहीं आ रहे, कुछ इफेक्ट भी आपके आ रहे हैं जो कि आपको कहीं ना कहीं शांत रख रही है। और यहाँ पर से कुछ ट्रायंगल्स है जो इसके नेगेटिव अवस्थाओं को दूर करती हैं, तो यहाँ पर से चीज़ें कहीं ना कहीं कवर अप कर रही हैं। बाकी दोनों मंगल बहुत अच्छा इंसान, बुद्धि विवेक से कार्य करने वाले, लॉजिकल व्यक्ति हैं, एनर्जेटिक हैं और दीर्घायु भी हैं और ऐसे व्यक्ति को जल्दी स्वास्थ्य की प्रॉब्लम नहीं होती। अगर कोई हो भी जाए तो बहुत जल्दी ये लोग रिकवर कर जाते हैं। मंगल अच्छा है, प्रॉपर्टी का सुख को दर्शाता है। ऐसे जातक को एक से ज़्यादा प्रॉपर्टी का सुख मिलता है। अगर कुछ स्क्वायर जैसी अवस्था आपके सूर्य पर्वत के आसपास मौजूद हो तो जो इनके हथेली पर है, जहां पर से ये प्रॉपर्टी का सुख को जरूर दर्शाती है। तो अच्छी मंगल। बाकी एक ज़बरदस्त आपकी चंद्रमा है, कुछ लाइन्स है आपके हथेली पर जो बेसिकली यात्राओं को दर्शाती है। चंद्रमा अच्छा है, पैसे की फ्लो अच्छी है। ऐसे व्यक्ति दार्शनिक सोच के तो होते ही होते हैं, साथ ही साथ बहुत अच्छे भी होते हैं, ब्रॉड माइंडेड होते हैं, सोचने की क्षमता बड़ी अच्छी होती है और ये चीज़ों को बहुत ही एक्यूरेटली सोच सकते हैं। ये एक बहुत बड़ी बात है। चंद्रमा का अच्छा होना ही एक बहुत ही बड़ी बात है, जहां पर से ऐसे जातक बहुत तेज तर्राक होते हैं। कुछ यात्राएं जिंदगी पर बनी है, पैसे की फ्लो बनी रहेगी। बाकी यहाँ पर से भी कुछ यात्रा के योग जिंदगी पड़ते हैं, ये फिश तो यहीं से बन गया। आकस्मिक धन लाभ को दर्शाता है, भाग्य रेखा आगे भी है। कुछ जॉब चेंज करने के योग थे, एक आपके तकरीबन अर्ली एज में थे, बाईसवें आषाढ़ में जॉब लगने के योग थे, उसके बाद एक आपके अट्ठाईसवें साल में कुछ चेंजेस था और आगे आपकी फेट लाइन चल रही है। यहाँ पर से भी देखो ज़बरदस्त फेट लाइन।
जहां पर से कुछ सूर्य रेखा यहाँ से भी है, multipal टैलेंटेड है, टैलेंटेड बहुत होते हैं ऐसे लोग, मल्टी टैलेंटेड होते हैं, मल्टी टैलेंटेड, क्योंकि सूर्य रेखा एक से ज़्यादा ऐसे जातक बहुत तेज तर्राक होते हैं, बहुत तेज तर्राक, इसमें तो कोई संदेह रखना ही मत। और एक अच्छी बुद्ध रेखा बन रही है जो बिजनेस प्रॉस्पेक्ट से धन लाभ को दर्शाती है। कुछ एक टूटा फूटा सा आपके ग्रेटर ट्रायंगल बन रहा है, फिलहाल बहुत क्लियर है नहीं तो बहुत पैसा तो नहीं, लेकिन हाँ ये लोग जमा करने वाले व्यक्ति होते हैं, इनकी प्रवृत्ति जमा करने वाली होती है। कुछ इरिटेशंस के योग थे जो इरिटेशंस, इरिटेशंस को ये दर्शाती हैं। बाकी एक अच्छी आपकी शुक्र जहाँ पर से कुछ स्ट्रेस के लाइन्स थे तो वो तो स्ट्रेस था ही प्रारंभिक समय में। मनी मैनेजमेंट के अच्छे लाइन्स तो पैसे तो ये लोग एक्योर कर ही पाते हैं। यहाँ पर से कुछ मल्टी या आपके लग्जरी सुख के लाइन्स है वो भी आपको मिलेगा। शुक्र अच्छा है, ज़िंदगी अच्छी ही रहती है, इसमें कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं है। बाकी आपकी एक ज़बरदस्त मंगल ओवर पराक्रमी अटेंशन तो बहुत लेती है, बहुत सोचती है, एक्सट्रीम। हालांकि मंगल रेखा एक से ज़्यादा है और आपके जीवन रेखा ठीक है, दीर्घायु सेंस में ही चीज़ों को बताया जा रहा है और आयु को लेकर विशेष समस्या वाली बात है भी नहीं, सोचनी भी नहीं चाहिए। कुछ आपके ट्रायंगल्स हैं तो कहीं ना कहीं प्रॉपर्टी के सुख को दर्शाते हैं, वो तो आपको मिलेगा। मंगल आपको ओवर पराक्रमी बनाता है, हर एक मुसीबत से आप निकल जाएंगी। मंगल बहुत ज़बरदस्त है आपका। तो ये था इनके तले का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे साथ तरह का दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा whatsapp number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।